Well, beats taking the subway.
Wait! Who are you?
You know who I am.
I do.
मेरा नाम है गौरव।
तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और आज इस Video के अंदर हम सब बातें करने वाले हैं एप्पल के iPhone XR के बारे में। देखो मुझे पता है अब ये कोई नया फोन नहीं रहा, ऑलरेडी काफी टाइम हो चुका है इसे लॉन्च हुए, लेकिन इस फोन के साथ जो नया है वो है इस फोन की नई प्राइसिंग इंडिया के अंदर। और अगर आप लोगों को अभी तक नहीं मालूम चला है तो आपको बता दूं एप्पल ने अभी अभी ही iPhone XR की प्राइसिंग में लगभग सत्रह हजार रुपए का प्राइस कट किया है। और हाँ, वैसे एक दो बैंक ऑफर्स भी है जिन्हें अगर मिला लिया जाए तो ये फोन आप लोगों को लगभग पचास हजार रुपए का पड़ सकता है। और अब इस प्राइस पे भाई साहब आज इस Video के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आखिर क्यों iPhone XR फिलहाल के लिए इंडिया का सबसे ज्यादा value for money iPhone है। सो हाँ, फिलहाल के लिए आप लोग बने रहो, चिपके रहो इस Video पे पूरे लास्ट तक, क्योंकि इस Video के अंदर हम सब इसी फोन के बारे में बातें करने वाले हैं। और स्टार्ट करते हैं फिर बिना कोई बकवास के जल्दी से इस Video को। मैं और ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। तो Video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। अगर आपको ये डील चाहिए तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करो और मतलब हो गया भाई, आपको मतलब इधर उधर इंटरनेट में सर्च करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। लेकिन अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस ऑफर के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसा कि आपको भी ये बात पता होगी, iPhone XR जब पहली बार इंडिया के अंदर लॉन्च किया गया था तो उस टाइम पे इस फोन की जो प्राइसिंग रखी गई थी एप्पल की तरफ से वो थी लगभग छिहत्तर हजार रुपए, जहां पे ऑफकोर्स आपको सिर्फ चौसठ जीबी वाला वेरियंट ही देखने को मिलता है iPhone XR का। और इसी वजह से यहाँ पे काफी सारे लोगों का दिमाग खराब हुआ था, खासकर एप्पल की प्राइसिंग स्कीम को लेके इंडिया के अंदर। और वैसे भी बाकी कंट्रीज में इस फोन को लॉन्च किया गया था सात सौ पचास डॉलर में, जो कि कन्वर्ट करके होते हैं लगभग फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज। मतलब यहाँ पे एप्पल वालों ने तो एक डॉलर की वैल्यू इंडिया के अंदर कतई सौ रुपए ही समझ लिया था। और भाइयों इस वजह से ये बात तो वैसे आपको भी पता है कि ट्वेंटी एटीन और ट्वेंटी नाइनटीन के अंदर एप्पल की इंडिया के अंदर कितनी कमाल की सेल्स रही। खैर देखो, फिलहाल आज की तारीख में ऐसा लगता है कि धीरे धीरे एप्पल को ये बात समझ में आ रही है और इसलिए अभी recently में ही एप्पल ने इंडिया के अंदर iphone 7 को भी मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट कर दिया। और मतलब रूमर्स तो ऐसे भी हैं कि आईफोन XS और XS Max भी इंडिया के अंदर बनने स्टार्ट होने वाले हैं। तो ऐसा लगता है कि धीरे धीरे एप्पल सुधर रहा है इंडिया के अंदर। लेकिन फिलहाल के लिए मुझे सबसे अच्छा काम ये iPhone XR वाला ही लगा जो एप्पल ने अभी recently में इंडिया के अंदर किया है। मतलब भाई सीधे छिहत्तर हजार रुपए से साठ हजार रुपए, यार ऐसा कौन करता है, ऊपर से बैंक ऑफर्स भी। मतलब भाई अगर आपको याद होगा तो दो साल पहले एक फोन लॉन्च हुआ था आईफोन 8 करके, अभी भी वो फोन लगभग आपको इतने ही में देखने को मिलता है। और यहाँ पे मैं 8 प्लस की बात भी नहीं कर रहा, मतलब अभी तक तो ये बात आपको समझ में आ ही गया होगा कि iPhone XR फिलहाल के लिए कितनी कमाल की प्राइसिंग पे मिल रहा है। ऑफकोर्स यहाँ पे आपको सेवन पिक्सल वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है और इस वजह से मुझे पता है काफी सारे लोग इस फोन को नहीं खरीदेंगे। यहाँ पे ऑफकोर्स लोग बोलेंगे कि यहाँ पे आपको बैक साइड पे सिर्फ एक सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन इसके बावजूद यार काफी कमाल की चीजें हैं जो कि मेरे भाई आपको iPhone XR में देखने को मिल जाती है, जिसके बारे में फिलहाल एक काम करते हैं, स्टार्टिंग से बातें कर लेते हैं। तो देखो सबसे बेहतरीन बात जो मुझे आईफोन्स में लगती है वो इन फोन्स की परफॉर्मेंस। अब देखो ये बात आपको भी पता होगी जो एप्पल का ए ट्वेल्व बायोनिक चिप है, मतलब भाई साहब आज की डेट में इस चीज का कोई तोड़ नहीं है किसी भी दूसरे फोन में। हाँ देखो मुझे पता है अभी कुछ दिनों के अंदर इंडिया के अंदर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 855 वाले फोन्स लॉन्च हो जाएंगे जो कि थोड़ी बहुत टक्कर दे पाएंगे इस चिपसेट को। बाकी तो भाई साहब मुझे नहीं लगता कि परफॉर्मेंस के मामले में कोई भी दूसरा फोन थोड़ा सा भी क्लोज है इस फोन की परफॉर्मेंस से। और वैसे यहाँ पे जो एक और चीज है जो कि आईफोन्स की परफॉर्मेंस को इतनी कमाल की बनाती है, यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन के बारे में, और इस चीज की वजह से भी एप्पल अनटचेबल है खासकर परफॉर्मेंस के मामले में। अब देखो यहाँ पे आपको एक और चीज अपने दिमाग में रखनी चाहिए कि अगर सारे बैंक ऑफर्स या फिर सारे ऑफर्स को मिला के आप ये फोन लेते हो तो लगभग ये फोन आपको पचपन हजार रुपए का पड़ता है। और यहाँ पे अगर मैं बातें करता हूँ आईफोन XS Max के बेस वेरिएंट के बारे में, जो कि लगभग दुगना कॉस्ट करता है इस फोन की प्राइसिंग से। और इंटरेस्टिंग बात तो यहाँ पे ये है कि इन दोनों ही फोन्स पे आपको लगभग सेम लेवल की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। तो हाँ दोस्तों ये भी एक काफी कमाल की बात है कि आपको एप्पल के फ्लैगशिप लेवल की परफॉर्मेंस इस प्राइस पे इस फोन के साथ देखने को मिल रही है। खैर एक और जगह की बात करता हूँ जहाँ पे अगेन एप्पल के फोन्स काफी कमाल के परफॉर्म करते हैं, और यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ फोन के कैमरा क्वालिटी के बारे में। अब देखो मुझे पता है कि मार्केट में ऑलरेडी Huawei P30 Pro, Galaxy S10 जैसे फोन्स ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, जहाँ पे आपको चार कैमरास देखने को मिल जाएंगे, तीन कैमरास देखने को मिल जाएंगे, चालीस चालीस मेगापिक्सल्स तक के सेंसर वाले कैमरास देखने को मिल जाते हैं।
लेकिन भाई साहब अगर आप लोग बातें करते हो स्किन टोन्स और वो जो नेचुरल लुक आता है फोटोज, या फिर अगर आप लोग बातें करते हो वीडियोस की, और खासकर अगर आप लोग बातें करो वीडियोस की, तो ये बात तो यहाँ पे मैं आप लोगों को लिख के दे सकता हूँ कि आज की डेट में इससे अच्छा आपको वीडियो कैमरा वाला फोन देखने को नहीं मिल पाएगा। अब देखो ऑफकोर्स आईफोन XS और XS Max के कंपेरिजन में इस फोन के बैक साइड पे आपको सिर्फ एक सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन मेरे भाई आपको बता दूं इस फोन के बैक कैमरा से स्टिल आप लोग पोर्ट्रेट मोड में फोटोज खींच सकते हो। तो हाँ मेरे भाई ये बात तो कंफर्म है कि iPhone XR world के सबसे बेस्ट कैमरा फोन्स में से एक है। खैर अब मैं आपको बताना चाहता हूँ एक ऐसी चीज के बारे में जहां पे iPhone XR, XS और XS Max को भी बीट कर देता है। जी हाँ दोस्तों यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ फोन की बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में। तो देखो यार ऑफकोर्स ये वर्ल्ड का सबसे अच्छा बैटरी परफॉर्मेंस वाला फोन नहीं है, लेकिन हाँ ये वर्ल्ड का सबसे अच्छा बैटरी परफॉर्मेंस वाला iphone है। अब देखो मेरे भाई कुल मिला के बात ऐसी है कि यहाँ पे काफी सारी चीजें हैं जो कि काफी कमाल की है iPhone XR में, और ऑफकोर्स कुछ ऐसी भी चीजें हैं जो कि शायद आपको उतनी अच्छी ना लगे इस फोन के साथ, लेकिन फिर भी यार कम से कम अच्छी बात तो इस फोन के साथ ये है कि अब आपको एक लाख रुपए पे करने की जरूरत नहीं है एक लेटेस्ट iphone के लिए।
तो हाँ यार देखो ये तो थी कहानी iPhone XR की, और इस प्राइस पे क्या आपको ये फोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपकी थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई होगी, और अगर हेल्प हुई है तो मेक श्योर आप लोग इस वीडियो पे एक लाइक चपकाओ। मतलब भाई आपका एक लाइक मेरे लिए काफी ज्यादा मायने रखता है, तो प्लीज हो सके तो एक लाइक चपका देना। और अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर उस लाल वाले बटन को दबाओ, क्योंकि उसके बगैर आप लोगों को ऐसी और वीडियोस की नोटिफिकेशंस नहीं मिल पाएंगी। और हाँ, याद से उस घंटे को भी दबा देना। हमेशा की तरह डील्स, ऑफर, डिस्काउंट्स का फायदा उठाना है तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करना। तो हाँ यार, इस Video के लिए तो फिलहाल के लिए इतना ही था। उम्मीद करता हूँ ये वाली Video आपको अच्छी लगी होगी और फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी और Video में। तब तक के लिए।
Mo.